दिल्ली के महरोली में हाल ही में हुई दिल दहला देने वाली श्रध्धा हतेकांट से आहत युवा और विभिन सामाजिक संस्थाओं के लोग श्रध्धा को नियाए दिलाने के लिए अब सडकों पर उतराये हैं हिमाचल प्रदेश के मंडी में भी आश्रधा के हत्यारों को फांसी देनी की मांग उठी है हिमाले संस्थान उत्थान ट्रस्ट की बैनर तले मंडी के सैरी में महिलाओं यूवतियों और यूवा वर्ग ने नारिबाजी की और श्रधा के हत्यारों को फांसी की मांग भी की दिल्ली के महरूली में आफ्ताब ने 18 मई को श्रधा की गला घोट कर हत्या कर दी थी आफ्ताब ने श्रधा की हत्या कर उसके शव के 35 टुकडे कर दिये आफ्ताब कतल से डेड़ सब तहा पहले भी उसकी हत्या की साज़िश तयार कर चुका था अपनी लिव इन पार्टनर श्रधा वालकर की हत्या की आरोप में गिरफतार आफ्ताब अमीन पुनावाला को दिल्ली पुलिस ने 12 नुवंबर को गिरफतार किया था अब श्रधा के हत्यारे को सजा देने की मांग को लेकर पूरे देश भर में आवाज उठ रही है हिमाचल प्रदेग की छोटी काशी मंडी के सेरी में सैंक्डो यूवाओं, यूवतियों और लोगों निश्रधा को नियाय दिलाने के लिए उसके हत्यारे को फांसी देने की मांग भी की है यूवाओं का माना था कि इस तरहे की घटनाई देश और समाच के लिए एक कलंग है जिसे भारती जन्मानिस का सर्च शर्म से जुक रहा है हिमालन संस्थान उत्थान ट्रस्ट वारा प्रायूचित धर्म जागरन समन्वे मंडी बैनरतली मंडी के सेरी में महिलाओं यूवतियों और यूवा वर्ग ने नारिबाजी की और श्रधा के हत्यारे को फांसी की सजा देने की मांग भी की धर्म चागन समन्वे मंडी प्रांथ की कारेकरता धर्म अजे कुमार ने कहा कि इस तरहे के मानसिक्ता वाली सांपो को सीधा फांसी पर चड़ा देना चाहिए अजे कुमार ने और क्या कुछ कहा आई सुनते है जो कहते हैं कि जो अल्ला को नहीं मानेगा उसको जीने का दिकार नहीं है और जीने का दिकार सिर्फ उसको ही है जो अल्ला को मानेगा ये सारे देश को तोड़ने बाड़े लोग हैं इसको हिंदू समाज शहर नहीं करेगा इस देश में रहना है तो इस देश के नागरिक बन के रहे अन्य जाथ जिसको नहीं लगता अच्छा चला जाए जान जाना हो इस बात कह हम भिरोध करते हैं और मांग करते हैं शाषन पर शाषन से रास्ट्रवती प्षार मंतरी जिसे भी कि सभी लोग इनको फैंसी दिजाए इनको जेल के अंदर रखने की जूरत नहीं है, जो लोग हमारे देश में से साम पल रहे हैं, उनको तुरंत बिलों से निकाल कर बाहर फंसी बटांगने की अबश्यकता है, ऐसी हम सब जो लोग हैं, इस बात की मांग करते हैं, आपका प्रजे, मेरा नम अजे कुमार है, मैं ध